हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं हरीश Abhipsa education for excellence की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो बच्चों, हम जो है पिछले लेक्चर में एम सी क्यू के बारे में डिस्कस कर लिए थे, वो भी chapter number sixteen tenth science का, जो आज हम उसको कंटिन्यू करने वाले हैं। और आज एम सी क्यू से आगे बढ़कर हम चलेंगे दो नंबर के जितने प्रश्न है उस पर चलने वाले हैं। तो मैं बताना चाहूंगा आपको कि हमारा जो मिशन है वो चल रहा है, जिसमें हम जो है पूरा टेंथ science का जितना भी आपका chemistry पोर्शन और बायो पोर्शन उसको मैं करा रहा हूं अच्छे से भाई। अभी हम chemistry पोर्शन की बात कर रहे थे, जिसमें से हम यूनिट थ्री में चल रहे हैं, इकाई थ्री में चल रहे हैं। इकाई थ्री का आज हम बात कर रहे हैं चैप्टर नंबर कौन सा भाई? चैप्टर नंबर सिक्सटीन, हाइड्रोकार्बन के व्युत्पन्न, डेरिवेटिव्स ऑफ हाइड्रोकार्बन के बारे में बात कर रहा हूं मैं, जिसमें हम जो है इकाई थ्री सी सिक्सटीन बोल सकता हूं मैं इसे, है ना। उसमें से हम दो अंक वाला जो प्रश्न है उसको आज देखने वाले हैं। एम सी क्यूज देख लिए थे और कुछ कुछ बेसिक जानकारी देख लिए थे कि कैसे बहुलक क्या होता है और बहुलक के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी ले रखे थे बच्चों, ठीक है। यहां तक की बात पूरा आपको समझ में आ गई होगी। और इसी स्टेप को आगे बढ़ते हुए हम चलते हैं अपना रीति रिवाज पूरा करते हुए कि दो नंबर के क्वेश्चन क्या है सर, उसको पता लगाएं और उसका सॉल्यूशन करें। तो उसी कड़ी में हम शुरुआत करते हैं भैया आज दो अंक वाले प्रश्न के बारे में। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि दो अंक वाले प्रश्न जो सबसे ज्यादा आता है इस चैप्टर से, है ना, जो आता है वो है इससे, किससे सर? केमिकल फार्मूला से, रासायनिक सूत्र से। रासायनिक सूत्र देखो, उसका नाम लिखो, रासायनिक नाम, या फिर रासायनिक नाम लिख दिया रहेगा, वो बोल देगा कि इसमें कौन सा क्रियात्मक समूह है, या फिर ये बोलेगा कि रासायनिक नाम तो दिया रहेगा, ठीक है, आपको उसका रासायनिक सूत्र लिखिए, ऐसा टाइप भी क्वेश्चन दिया जाता है। दो हज़ार बाईस में बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछा गया था इससे, लेकिन चांसेस कम है दो हज़ार तेईस में इसी से क्वेश्चन पूछने का, लेकिन उनके पास क्वेश्चन है ही नहीं और ज्यादा, तो इससे भी रिपीट किया जा सकता है, तो क्यों ना इसका प्रैक्टिस किया जाए भाई। तो चलो इसका प्रैक्टिस करते हैं। हम क्वेश्चन देखते हैं भाई, यौगिक क्या क्या है और क्रियात्मक समूह क्या क्या है, उसके बारे में भी बात करेंगे कि इसमें क्या यौगिक है और इसमें कौन सा क्रियात्मक समूह लगा हुआ है, या फिर रासायनिक सूत्र भी दे देगा, उसका रासायनिक नाम क्या होगा, इस पर हम डिस्कशन करना चालू करते हैं। चलो भाई, कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, स्टार्ट करते हैं भाई ये सफर दो नंबर वाले जितने क्वेश्चन उस पर भाई। चलो देखते हैं भाई क्या है, ये यौगिक दिया है C three H seven O H। बताओ भाई, C three H seven O H देखते ही आपको पता चल रहा है क्या लास्ट में क्या दिख रहा है, O H, लास्ट में O H दिख रहा है, तो क्रियात्मक समूह क्या हो गया बताओ भाई। आपको पता चल रहा है यहाँ सर O H दिख रहा है, O H जो है किसका है, O H जो है एल्कोहल का है, अतः क्रियात्मक समूह क्या होगा इसका, एल्कोहल होगा। एक नंबर मिल गया भाई, ठीक है। अब देखो next C four H nine C L, C L क्या है, C L जो है हैलाइड को बताता है, किसको बताता है, हैलाइड। हैलाइड मतलब क्या भाई, हैलोजन तत्व।
है ना। हैलोजन तत्व सत्रहवें नंबर वर्ग जो है, सत्रहवें नंबर वर्ग के जो तत्व है वो हैलोजन कहा जाता है। वही हैलोजन जो है किसी कार्बन के साथ मिलकर हैलाइड बनाता है और वही हैलाइड जो है हमें दिखाई दे रहा है। तो वो क्या बोल दिया भाई, C four H nine C L है, तो इसमें कौन सा ग्रुप है, हेलो ग्रुप। क्या बोल, हेलो ग्रुप। क्या बोल, हेलो ग्रुप। ठीक है, मतलब हमें क्या बोलना है, हेलो ग्रुप जो है, हेलो मतलब ये वाला हेलो नहीं, ये वाला हैलोजन वाला हेलो है, और जो जो कि क्या है भाई, क्लोरो। क्लियर, समझ में आया? यहां तक बात समझ में आई। C four H nine C L है तो लास्ट को जो आप देख रहे हो क्रियात्मक समूह को, फंक्शनल ग्रुप को देख रहे हो, तो आपको पूरा समझ में आ रहा है। अब देखो C H three C H O दिखाई दे रहा है। सी एच ओ मैंने बात किया था इसके बारे में, सी एच ओ पिछले लेक्चर देख के आए होंगे भैया, आप देख के ही आए है ना। तो देखो भाई C H O, C H O मतलब क्या, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन फिर हाइड्रोजन, ये वाला फंक्शनल ग्रुप, ये वाला क्रियात्मक समूह क्या है ये, इसको क्या बोलते हैं भाई, दिखाई दे रहा है सर, हम बोलने की जरूरत नहीं, एल्डिहाइड सी एच ओ। बात समझ में आई? छोटा छोटा क्वेश्चन है भाई। और देखते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं। C five H eleven O H, इसमें जाने के नहीं है अपन को, हाँ जा सकते हैं। सी फाइव का मतलब कार्बन पांच है, मतलब पेंट है, पेंट मतलब ये पेंट क्या है सर, पेंट ये वाला पेंट नहीं, कार्बन नंबर एक मेथेन, कार्बन नंबर दो एथेन, कार्बन नंबर तीन प्रोपेन, कार्बन नंबर चार ब्यूटेन, और पांच नंबर के कार्बन उसको पेंट बोला जाता है, पेंटेन बोला जाता है। उसी कड़ी में मैं बोल रहा हूँ C five H eleven, मतलब इसको क्या बोलूंगा, अगर मैं आंसर को छिपा दूं, अपने पूरा ढक दिया मैं, अब बताओ क्या होगा, C five H eleven O H है, क्या होगा, सी फाइव मतलब पेंट है ना, पेंट, और ये क्या है जी, ओ एच, ओ एच मतलब एल्कोहल। एल्कोहल के बारे में बात करूं तो उसमें क्या सफिक्स लगाता हूं, लास्ट में क्या लगाता हूं, प्रत्यय जी, ओ एच ऑल। तो ये पेंट है, ऑल है, मतलब क्या, पेंटेनॉल, क्या पेंटेनॉल, ये पेंटेनॉल हो जाएगा इसका नाम। और ये पेंटेनॉल में क्या, कौन सा समूह है, क्रियात्मक समूह, ओ एच जो है क्या बताता है, एल्कोहल, तो क्या होगा नाम, एल्कोहल ओ एच ग्रुप। फिर देखो C double O H, C double O H दिख रहा है, सी ओ एच नहीं, सी ओ एच को बोलते हो आप aldehyde, C double bond O और ओ एच मिल गया, इसको क्या बोलते हो भाई, इसको बोलते हैं क्या, अम्ल, अम्ल है कार्बोक्सिलिक एसिड वाला सी ओ एच। फिर देखो C five H five C L, फिर सी एल दिख रहा है, इसमें क्या था, C four H nine C L था, हेलो क्लोरो बोले थे, इसको भी हेलो क्लोरो बोल सकते हो भाई, एक ही मतलब है, ठीक है, एक ही क्वेश्चन है, रिपीट हो सकता है भाई, बात समझ में आई, ऐसा इजी क्वेश्चन पूछा जा सकता है भाई। अब ये बोल सकता है C three H seven O H का रासायनिक नाम क्या होगा, सूत्र दे दिया, अब इसका रासायनिक नाम क्या बोलोगे भाई, कार्बन तीन दिख रहा है, कार्बन तीन मतलब क्या, कार्बन तीन दिखा मतलब आप बोल दिए क्या, पहले याद करना मेथेन, मेथ, मेथेन का मेथ, प्रोपेन का प्रोप, अब तीसरा आ गया तो सॉरी मेथेन का, फिर एथेन का एच, फिर प्रोपेन का प्रोप, फिर ये क्या है ओ एल है तो ओ एच है, मतलब क्या प्रोपेनॉल। ठीक, वैसी सीक्वेंस बढ़ाते जाओगे फोर फाइव करके आप सबका नामकरण कर सकते हो। ठीक, समझ में आया, आगे बढ़े। <clears throat> C H three O H क्या होगा भाई, एल्कोहल ही होगा। C four H nine B R, B R दिख गया, बी आर किसका ग्रुप है बताओ भाई? बी आर मतलब सत्रहवें नंबर के वर्ग का क्या है बताओ, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये वाला जो हेलोजन तत्व है वही वाला ग्रुप है भाई। ये भी एक क्या है, एक हेलोजन तत्व जो है, ये भी क्या लगता है पीछे में लगता है, ये भी एक क्या है, क्रियात्मक समूह है, फंक्शनल ग्रुप बोलते हैं जिसे, ठीक है। हो, हो गया, यहां तक समझ में आया। फिर देखो C H three C O H, ethanoic acid बोलते हैं जिसे, ओइक है ना, ओइक कार्बोक्सिलिक अम्ल वाला कैटेगरी, ठीक, समझ में आया। बहुत ही इजी है भाई, देख लिए दो नंबर का व्यवस्था हो गया आपके लिए, कोई भी पूछ देगा बना सकते हो। इसके अलावा और भी क्वेश्चन इसी में दिया जा सकता है। कैसे, अब ये C H three C O H है, इसको कर दिया C three H seven C O H कर दिया है ना, मतलब ये है कि आप फॉर्मेट दिया गया है, आपको बस माइंड जो है आपके आ जाना चाहिए कि कैसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है और कैसे ये जो है पूछा गया है, है ना। समझ में आई बात, बहुत ईजी है भाई, समझ में आया। मैं जिस हिसाब से मेरे को लग रहा है कि बहुत ही सरल है और आपको समझ में आ गया भाई, ज्यादा एफर्ट लगाने की और जरूरत नहीं पड़ेगी। ये पूरा आप करके भी आए, कक्षा नौवीं भी इसके बारे में भी जान के आए और अभी दसवीं में भी मैं इसके बारे में आपको चर्चा करा ही दिया हूँ। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं, अब देखते हैं और कैसे टाइप क्वेश्चन आता है सर, उस बारे में चलते हैं भाई। <clears throat> उत्प्रेरक एंजाइम किसे कहते हैं, देखो मैं लिख दिया हूं, इसको मिटा देता हूं। उत्प्रेरक किसे कहते हैं, एंजाइम किसे कहते हैं, जिसे दो हज़ार अठारह और बीस में पूछा गया था भाई, बताओ उत्प्रेरक क्या कहते हैं। अब जैव उत्प्रेरक ना, वो भी, अब ये जैव उत्प्रेरक क्या है सर, ये क्या है, ये ऐसे क्या है भाई, ये ऐसे रासायनिक अभिक्रिया है, जैव उत्प्रेरक जो है मतलब ये ऐसे क्या है, पदार्थ है सॉरी, जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं और स्वयं क्या रहता है, अपरिवर्तित रहता है, लेकिन क्रिया को क्या कर देता है, या तो बढ़ा देता है अभिक्रिया की दर को, या तो फिर घटा देता है। मतलब बात करूं, उत्प्रेरक ऐसे पदार्थ होते हैं जो रासायनिक अभिक्रिया में स्वयं भाग नहीं लेते किंतु अभिक्रिया की दर को परिवर्तित कर देते हैं। जैविक प्रक्रियाओं को प्रभावित करने वाले उत्प्रेरकों को जैव उत्प्रेरक, एंजाइम या प्रक्रियण कहा जाता है। समझ में आई बात। उत्प्रेरक क्या है भाई, उत्प्रेरक वो कहा जाता है एक पदार्थ है, मतलब मैं कॉमन एग्जाम्पल देता हूं, दो लोग झगड़ा हो रहे हैं, अब दो लोग झगड़ा हो रहा है, नॉर्मल बा, बात ही बात में हो रहे थे झगड़ा, फिर कोई तीसरा गया, अब वो तीसरा क्या करता है, तू इसको ऐसे बोल रहा था, ये उसको ऐसे बोल रहा था करके थोड़ा सा मिर्च आग लगा देता है, आग और लगता है, फिर क्या होता है, थोड़े देर बाद देखते हैं हम कि हाथापाई चालू हो गया। अब वो थर्ड पर्सन आने से दोनों जो ए और बी जो है आपस में झगड़ा लड़ रहा है, तो इसे क्या समझे हम कि सर जो थर्ड पर्सन था वो जरूर झगड़ा में भाग नहीं लिया, लेकिन इन दोनों के बीच में रिएक्शन को बढ़ा दिया। सेम वही काम करता है उत्प्रेरक। उत्प्रेरक क्या करता है, खुद भाग नहीं लेता है ना, झगड़ा को देखता रहता है, ऐसे मजा लेता है, लेकिन क्या करता है भाई, तू उसको ऐसे कर दे, तू ऐसे कर दे, कान में फूंक दिया उसका, फिर वो आपस में फिर झगड़ा चालू कर दिया, हाथापाई में उतर गए। बस वही काम करता है उत्प्रेरक, ठीक है। अब उत्प्रेरक के बारे में पता चल गया। अब जैव उत्प्रेरक क्या बोलते हैं कि वो जो है एंजाइम के, देखो जैव प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले उत्प्रेरकों को जैव उत्प्रेरक कहा जाता है। जैव प्रक्रिया जो जीव से संबंधित जो उत्प्रेरक है, है ना, उसको जैव उत्प्रेरक कहूंगा। अब इसके बीच में आ जाएगा एक और शब्द आने वाला है एंजाइम के बारे में, जिस पर चर्चा करूंगा कि यीस्ट में कौन से एंजाइम पाया जाता है। अब एंजाइम भी क्या करता है, वही है उत्प्रेरक के भांति एंजाइम भी। जैसे अभी मैं कुछ जैसे चार नंबर के क्वेश्चन में चलूंगा तो उसमें आपको पूरा बताऊंगा कि कैसे शीघ्र सिरका विधि में एंजाइम के ही माध्यम से कहाँ आपका जो क्या बोल सकता हूँ उसे प्रॉपर्टीज जो है वो पूरा एंजाइम के भरोसे ही चलता है। शीघ्र सिरका विधि जो पूरा एंजाइम के भरोसे चलता है। मैं थोड़ी देर बाद आने वाला हूँ। फिर मैं अभी बात कर रहा था यीस्ट में कौन से एंजाइम पाया जाता है, बताओ भाई। यीस्ट में इन्वर्टेज, जाइमेज अथवा माल्टेज नामक एंजाइम पाया जाता है, जिसके द्वारा वो प्रोसेस जो है कंप्लीट होता है। इस पे देखो ये जो क्वेश्चन ये जो क्वेश्चन है दो नंबर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना है, आपको समझ भी गए होंगे। ये जो है बहुत ही सरल है और इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है भाई। उत्प्रेरक पूछ दिया, उत्प्रेरक के बारे में और कुछ इसको ऑब्जेक्टिव भी दिया जा सकता है, है ना। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको सिंपल और सस्ता सुंदर टिकाऊ आंसर देना है भाई। चलो आगे और देखते हैं कि क्या और क्वेश्चन पूछा जाता है इससे। <clears throat> Ethyl ऐल्कोहॉल का सामान्य सूत्र लिखिए, बताओ भाई, इसको कौन नहीं बता पाएगा। आप जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं आपको पूरा पता ही होगा, मैं मान के चल रहा हूं। अगर नहीं भी पता है मैं बता दूं कि एथिल ऐल्कोहॉल को मैं फर्स्ट लेक्चर में एम सी क्यू जब करा रहा था तो मैं आपको अच्छे से बता दिया था, लेकिन फिर भी अभी कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो वीडियो नहीं देखे होंगे, मैं उनके लिए बता देना चाहूंगा कि एथिल है। एथिल बोलते ही पता चल रहा है क्या सर, एथ दिखाई दे रहा है मुझे, एथ दिखाई देता है, एथ दिखाई देता है तो मुझे पता चलता है कार्बन कितना आता होगा भाई, यहाँ दो रहता होगा, ठीक है। और ऐल्कोहॉल बोल दिया, ऐल्कोहॉल क्या बताता है भाई, ओ और एच बताता है, क्या बताता है, ओ एच। तो बताओ सूत्र क्या होगा, एथिल ऐल्कोहॉल का सामान्य सूत्र लिखिए बोल रहा है, सूत्र क्या होगा भाई, चलो देखो एथिन है, सॉरी एथिल है, एथिल है मतलब क्या, सी टू हो गया, ठीक है सर। अब क्या होगा, एच फाइव होगा, एच फाइव होगा, फिर बच गया क्या, ओ एच। अब कोई बोलेगा सर आपको पता है इसका आंसर आप जल्दी लिख दिए, हमें नहीं पता है, हमें टाइम लग रहा है। अरे भाई दिमाग लगाओ, आपको ये पता है कि सी एच फोर को मेथेन बोलते हो, सी टू एच सिक्स को क्या बोलते हो जी, एथेन बोलते हो। अब इसी एथेन की बात कर रहा हूं मैं, उसमें क्या होता है, ओ एच जो है क्रियात्मक समूह जोड़ना है ये। अरे मैं ज्यादा एकदम बेसिक में जा रहा हूं, चलो मैं बात ही कर लेता हूं, चलो अब बेसिक के बारे में। अब ये जो है इसके बारे में बात कर रहा था मैं कि ये जो है इसका सजातीय श्रेणी अगर मैं बात करूं C N H two N plus one होता है और इधर होता है ओ एच, किसका, ऐल्कोहॉल का। अब इसमें कार्बन नंबर दो, इसको याद ही रखना आप ना, मैं इसको अच्छे से लेक्चर करा दिया हूं, ऐप में आप देखेंगे पूरा वीडियो बनाया हूं बहुत अच्छे तरीके से, लेकिन अब फिर फिर बार अब बात आ ही गई तो चलो चल डिस्कस कर ही लेते हैं, है ना। तो देखो C N H two N plus one और ये क्या है, ये माइनस नहीं है ना, ये डैश करके है, डैश करके मतलब ये भी साथ में लगा हुआ है। अब ओ एच है, अब ये ओ एच है और C N H two N plus one है। अब इसमें सर एन बराबर में वन रखना या एन बराबर टू रखना, मैं बारी बारी से रख सकता हूं। अब ये देखो एथ बोल दिया मतलब कार्बन नंबर दो है, अगर ये दो है तो मैं दो रख देता हूं सर, फिर मुझे पता चलता है पुट करने पर कि ये जो वैल्यू है ये हो जाएगा इसका क्या, ये हो जाएगा इसका ग्रीन में लिख देता हूं, ये हो जाएगा C two H two two जा फोर हो जाएगा, बात की बात है, प्लस वन, अभी थोड़ा देर बात करूंगा, फिर ये ओ एच, फिर देखो सी टू एच फोर और प्लस वन मतलब फाइव ओ एच हो तो गया भाई। क्रियात्मक समूह तो आप यूज कर दिए ओ एच को, आप एथिल जो आपका एल्कोहल था उसको भी बना दिए, तो आता है इसका आंसर क्या होगा भाई, इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा sir C two H five O H. क्या होगा भाई, C two H five O H, जो कि क्या बताता है, एथिल एल्कोहल को बताता है, C two H five O H जो कि बताता है एथिल एल्कोहल का। यह आंसर लिखे, ऐसा उत्तर करके भी लिख सकते हो ऐसे, है ना। ये जो है इसका एथिल एल्कोहल का रासायनिक सूत्र है, और इसे ही क्या बोलते हैं भाई, इसे ना, नाम भी लिख सकते हो, रासायनिक नाम क्या होगा फिर इसका, कार्बन नंबर दो है तो फिर ये बोल सकते हो एथेनॉल, इसे ही एथेनॉल कहा जाता है। जांचने वाला खुश, एकदम खुश भाई, लड़के ने पूरा सब चीज लिख दिया है, लड़की ने पूरा लिख दिया है, ठीक बात समझ में आई। आगे बढ़े, अब देखो चलो और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन भाई। एथिल अल्कोहल का सामान्य सूत्र C N H two N plus one O H से आप व्यक्त कर सकते हो। चलो देखो एल्कोहल किसे कहते हैं, अब बताओ एल्कोहल किसे कहते हैं, पूछ रहा है ये। संतृप्त हाइड्रोकार्बन के एक या एक से अधिक हाइड्रोजन परमाणुओं को हाइड्रोक्सिल समूह O H द्वारा प्रतिस्थापित करने पर प्राप्त होने वाले यौगिक एल्कोहल कहलाते हैं, जैसे मिथिल एल्कोहल, एथिल एल्कोहल। बताने की जरूरत है क्या, बताने की जरूरत है क्या, इतना इजी क्वेश्चन है। देखो संतृप्त हाइड्रोकार्बन के एक या एक से अधिक हाइड्रोजन परमाणु को एक या फिर एक से अलग, जैसे मैं यहां पर एक्सप्लेनेशन दिया था, इसमें जो सी टू एच सिक्स था, है ना, संतृप्त हाइड्रोकार्बन था। संतृप्त हाइड्रोकार्बन बोल दिया मतलब क्या, वो जो कार्बन है वो प्रत्येक हाइड्रोजन के साथ एक एक सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ था, जैसे कि सी एच फोर था। अब उस सी एच फोर से एक हाइड्रोजन निकाला, चलो मैं आपको फ्रेश में बताता हूं, ये जो है <clears throat> चलो यहां से बता देता हूं, C C N H two N, ये होता है क्या आपका, sorry two N plus two, ये होता है क्या आपका, ये होता है आपका संतृप्त हाइड्रोकार्बन का फार्मूला, सजातीय श्रेणी का संतृप्त हाइड्रोकार्बन का, ठीक है, संतृप्त हाइड्रोकार्बन। अब मैं क्या बोल रहा था कि सर ये संतृप्त हाइड्रोकार्बन का ये होता है, अब इसमें से एक हाइड्रोजन निकाल देना, देखो एक या फिर एक से हाइड्रोजन निकाल देना, अधिक हाइड्रोजन को निकाल देना, और हाइड्रोक्सिल समूह क्या O H से क्या करना है भाई, प्रतिस्थापित करना है। अब ये दिख रहा है मैं एक हाइड्रोजन निकाल दिया, माइनस एच कर दिया, अब जो आ रहा है तो क्या हो जाएगा भाई, C N एच टू एन, ये प्लस टू था वो प्लस वन हो जाएगा, क्यों, एक तो निकल गया एक हाइड्रोजन, तो प्लस टू था तो उसको मैं प्लस वन कर दिया। फिर क्या जोड़ देना है, ओ एच जोड़ देना है। क्या ये दिख रहा है, ये दिख रहा है, सेम दिख रहा है? हाँ सर, जिसके बारे में आप बता दिए थे। ठीक है, समझ में आया? वही बताता है क्या, अल्कोहल को बताता है। ठीक, अब ये पूछ दिया अल्कोहल किसे कहते हैं, अब ये पूछ सकते हैं क्या कीटोन किसे कहते हैं, आपको बता देना है, उसमें सी ओ ग्रुप रहता है और किससे बनता है ये भी बता देना। एल्डिहाइड क्या होता है ये भी पूछ सकता है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप क्या है ये भी पूछ सकता है, दो नंबर क्वेश्चन कुछ भी पूछ सकता है भाई, इसी से रिलेटेड पूछ सकता है। मैं आपको एक आइडियल रूप में बता दिया हूं कि अल्कोहल कैसे पूछ सकते हैं, अल्कोहल को कैसे आंसर देना है, वैसे आप कार्बोक्सिलिक ग्रुप और हैलाइड को भी पूछ सकता है, तो आप दे सकते हैं भाई। ठीक, आगे बढ़े, अब हम देखते हैं कार्बोक्सिलिक अम्ल किसे कहते हैं, इसका एक उदाहरण दीजिए। बताओ, मैं जैसे ही बोल रहा हूं वैसे वैसे क्वेश्चन भी आ रहा है। अब क्या बोलोगे भाई, ऐसे कार्बनिक यौगिक जिसमें कार्बोक्सिलिक समूह सी ओ ओ एच उपस्थित होता है उसे ही कार्बोक्सिलिक अम्ल कहते हैं। उदाहरण बोलेंगे, बोल देना एसिटिक अम्ल C H three C O H, और एक ये क्या है, एक कार्बोक्सिलिक एसिड है। ठीक है, इसे क्या बोलते हैं भाई, एथेनोइक अम्ल बोला जाता है। अब यही बोलता है प्रश्न, एथेनोइक अम्ल को क्या बोलते हैं, यही से ही क्वेश्चन देखो एक नंबर की भी बढ़ रहा है, यही दो नंबर की बढ़ रहा है, इसको बनाने की विधि भी बताओ बोल दिया है ना। तो देखो एक नंबर, दो नंबर, चार नंबर का जो प्रश्न है वो काफी हद तक सिमिलर है, इससे और क्वेश्चन कुछ बनता ही नहीं है। एक ही दो टॉपिक रहता है जिससे से उसी को घुमाकर एक नंबर में, उसी को घुमाकर दो नंबर को, उसी में चार नंबर में हर साल। अब वो कहाँ से लाएगा भाई, बोर्ड जो है कितना क्वेश्चन लाएगा, जबकि चैप्टर जो है, जबकि आपका यूनिट जो है इतना छोटा सा है और ज़्यादा एडवांस करना भी नहीं है उनको, क्योंकि दसवीं को बच्चों को उतना ही देना है जितना उनके सिलेबस में है। जबकि आपको पूरा ब्लूप्रिंट में भी पता चल गया है कि इससे चार नंबर आने वाले हैं, इससे दो नंबर आने वाले हैं, तो वो कहाँ से क्वेश्चन लाएगा, वही क्वेश्चन को रिपीट करेगा। दो हज़ार अठारह में आया है उसको आज रिपीट कर देगा, दो हज़ार उन्नीस में आया उसको रिपीट कर देगा, है ना। समझ में आई बात है? तो इस प्रकार से इजी क्वेश्चन बन जाएगा आपसे। आया समझ में अच्छे से बच्चों, आया ना, क्लियर हुआ ना? अब आगे देखते हैं, चलो अब हम देखते हैं कि पॉलीथीन को जलाकर नष्ट क्यों नहीं करना चाहिए। अब ये तो कॉमन है बच्चों, एकदम ज्यादा कॉमन सेंस है ये कि पॉलीथीन को क्यों नहीं जलाते। अब देखना, नोटिस करना, आप अगर जैसे आ, पहले, अब अभी भी बहुत लोग ऐसे हैं जो चूल्हा में खाना बनाते हैं, है ना, या फिर पहले भी ऐसा था जब सब घर बनाया करते थे, बहुत कम था जिसके पास रसोई गैस ईंधन के रूप में यूज किया जाता था, है ना। अब मैं बोल रहा हूँ उसमें क्या होते थे, मम्मी लोग दादी लोग जब खाना बनाते थे तो लोग कंडे लेते थे, लकड़ी लेते थे, उससे क्या होता था, धुआं आता था, और धुआं के कारण क्या होता था, बहुत जल्दी कफ, बहुत जल्दी क्या टी बी और बहुत सारा ऐसा रोग होता था जो श्वास से संबंधित दमा जितना भी प्रॉब्लम है वो बढ़ता था उस टाइम में। कब, आज से अगर मैं बात करूँ दस से पंद्रह साल पहले की बात है या फिर उससे भी पहले की बात है। तो ये सब होता था कब, जब मैं क्या करता था, कंडे और लकड़ी के ज़्यादातर यूज करता था चूल्हा के रूप में, तब ये होता था। अब इसी बीच आप कॉमन सेंस लगाओ, अब पॉलीथीन है, अब पॉलीथीन को डाल दो चूल्हे में, फिर क्या होगा, वो भी कुछ करता होगा सर, वो भी क्या करता है चूल्हा में, वो भी क्या करता है, धुआं को बढ़ाने का काम करता है। मतलब क्या, मतलब मैं बोलूं पॉलीथीन को जलाकर नष्ट करने से कार्बन डाइऑक्साइड और carbon oxide sorry carbon monoxide जैसे विषैली गैस उत्पन्न होती है जो कि पर्यावरण को प्रदूषित करते हैं तथा ये गैसें मनुष्य के लिए हानिकारक है। क्लियर हुई बात। और यही होता है। और नोटिस करना, जो कचरा वाले भैया आज आ रहे हैं आपके बीच में, वो क्या करते हैं, वो सब इकट्ठा करते हैं और एक सही जगह लेके जाकर रिसाइकलिंग करते हैं। वो कहीं जलाते नहीं है, जलाने वाली चीज को ही बस जलाते हैं जो जल जाते हैं इजिली। पॉलीथीन जैसा चीज जो है जलता नहीं है, रबर जैसे जलता नहीं है। तो अब नोटिस करना कि आपके घर में भी जैसे पॉलीथीन रहता है ना, उसको क्या करते हैं मम्मी लोग, उसको बहुत ही रेयर कंडीशन रहेगा उसको जलाएंगे नहीं, तो फिर क्या करते हैं कचरे वाले को ही देना प्रीफर करेंगे, है ना। बात समझ में आई। कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनो ऑक्साइड जैसे जो ईंधन है, जो गैस है, वो क्या करता है, वो बहुत ही ज़्यादा आपके लंग्स को, आपके जो श्वास है उसमें जाकर बहुत ज़्यादा बीमारियों को न्योता देता है। तो इससे बचकर रहा जाता है, इस कारण से पॉलीथीन को जलाकर नष्ट नहीं किया जाता है। कॉमन सेंस की बात है भाई ये। किण्वन की परिभाषा लिखिए। किण्वन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, हंड्रेड टेन परसेंट आपको <clears throat> किण्वन की परिभाषा याद होना चाहिए। किण्वन क्या होता है, जटिल, इसको फर्मेंटेशन बोला जाता है। जटिल कार्बनिक यौगिकों का एंजाइम की उपस्थिति में सरल कार्बनिक यौगिकों में धीमी प्रक्रिया द्वारा अपघटन किण्वन कहलाती है। मतलब क्या, बहुत ज्यादा क्रिटिकल सिचुएशन रहेगा, जटिल कार्बनिक यौगिक रहेगा, उसके देखो को है ना एंजाइम की उपस्थिति में, मतलब क्या बहुत टफ रहेगा, या फिर ये कह सकता हूँ बहुत टफ चैप्टर है, उसको हमारे Abhipsa टीम के द्वारा शॉर्टकट में या फिर अच्छे तरीके से उसको क्या करा जाता है, उसको देखो कार्बनिक यौगिक में धीमी प्रक्रिया द्वारा अपघटन किया जाता है, धीमे रूप से आपको प्रिपेयर किया जाता है boardexam के लिए, है ना। भले कम समय लेंगे लेकिन धीमे धीमे करके आपको क्या कर देंगे, जटिल कार्बनिक यौगिक को क्या करना है, धीमी धीमी करके क्या करना है भाई, सरल कार्बनिक यौगिक में बदल देना ही किण्वन कहलाती है। बात समझ में आई। मतलब क्या, आपके जो जटिल कार्बनिक यौगिक हो उसको लीजिएगा एंजाइम की सहायता से। एंजाइम छोटे छोटे जीव जंतु जो रहता है, जो फिर जीव कहा जा सकता है, जैसे कि मक्खन, जैसे कि घी, जैसे कि आपका मही, दही, ये सब में किसका यूज होता है, वो जो आपके छोटे छोटे एंजाइम है उनका यूज होकर वो सबका प्रोसेस बढ़ता है। दूध जो है खट्टा क्यों लगता है, दूध जो है खराब क्यों हो जाता है, उसमें भी एंजाइम का ही हाथ है भाई। इस पर फिर कभी डिस्कस करेंगे, है ना। तो जटिल कार्बनिक यौगिकों का एंजाइम की उपस्थिति में सरल कार्बनिक यौगिक में धीमे प्रक्रिया द्वारा अपघटन किण्वन कहलाता है। बात समझ में आई? समझ में आया दो नंबर का क्वेश्चन। इतना सब कुछ बच्चों एग्जाम्पल जो है और इतना जो है इतना कॉमन भी क्वेश्चन आता है इससे, और बहुत ज्यादा क्वेश्चन आ सकता है रासायनिक अभिक्रिया, सॉरी रासायनिक नाम, रासायनिक सूत्र है इनसे भाई, ठीक है। बहुलक के भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बहुलक क्या होती है दो नंबर में पूछ सकता है, चार नंबर में पूछ सकता है भाई, ठीक है। तो यहाँ तक बात खत्म होता है बच्चों, और हम दो नंबर के क्वेश्चन पूरा कर लिए। और मैं आपको बता ही देना चाहूंगा, एग्जाम सीरीज मिशन दो हज़ार तीस हमारा जो चल रहा है दो हज़ार तेईस का, और आप अच्छे से पार्टिसिपेट कर रहे हैं, मुझे पूरा भरोसा है आपके, और आप जो है तैयारी भी जबरदस्त तरीके से कर रहे हैं भाई। बिल्कुल लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए, और अब हम मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।